प्राइब करीने तरफ एवू कहीं का अपने फाचर मारिये देखाएचे बारती बहुत जारा देखाएचे ये तो तमने आउस्सरे खबर पड़ से जारे अनुबहुत असे त्यारे एक आत्वाणा रदे मां गुराणु राग प्रक्तिव अनुड गुराणु राग थातोस्प्रक्तिव एपने ख़य करा जारे शाण प्रसंसा देवलोक मां थाई और एक दिवात मां थी प्रसंसा सवन्ना थाई सगी यह आव्यों नीचे यह जो करेवारे कसोटी करवीच के खरेकर आमना मां किटलो भईया वचनों गुण चे आवी ने यह बे बेवों आवेच यह रोप लेदू बन्ने नाए साधुनों रोप अधुनों रोप लेदू जाड़ा और उल्टी थाई गया चे अने एक जाड़नी नीचे मुणि आम असक्त थाई ने जाने पड़या चे अने बिजा मुणी गाम मां आवेचे देवज मुणी नू रोप लेदू अने मध्यानकान समय अतों नंदीशेन मुणी गोच्री वर जन करताता मुणी रोज एक आस्तना करें एक आस्तनों करवा माते जहां बैसे चे ने कोडियों मुणा मुखवा जाये चे त्यां पेला मुणी ना वेश्मा आवेला देवे उपास्रे ना ओरड़ा मां थी रार पारी मोटो केचे के मारे वया वच्चनों मने बहु आनन्द आवे चे वह सेवा करना रोच्चों मोटो सेवत नो जो है तो तो त्यां अगर विचारा पेला साधू बिमारी मां रिबाया करे चे और आने अत्यारे तने खावानू सुझे अत्यारे तने पूख लागी खावा बैठो और वली कहेचे कि हूं तो वया वच्च बहु करू तो जाने वया वच्च करवा जैरे एक साधू भौचरी वापरवा माते बैठा हुए तैरे बिजो साधू आवी ने एना वया वच्ची तमें खोब सेवा करो चो एवी अनुमोद्र न कोई करे प्रसंसा करे तो तो गमे पन जे खरीकर अध्रथ वया वच्च करता हुए प्रती पाती वह वईया वच्चनों गुनेने इतलों सिद्ध करे लो छे जा मा मुनिये भूम मारी तरत खावान उपरतू मुक्य। पात्रा पात्रा ने ठिकाने रिया नंदी शेन मुनी उभाते जाँ सूकी दू कोई मुनी बिमार छे मने खबर नहीं नहीं तो हूँ एननी चुकत सेवा करवा जाथ क्या थी मने आवो लाप मने बहुत सारो करिय। तो मैं वन्या समाचा रात्या और गोचिली ने पड़ती मुकी ने नंदी शेन मुनी कपड़ों उठ्यों और तरत खूपन्या क्यां छे मुनी राइज जान नीचे विचारा जाला ने उल्टी थे गया छे सेवा करवी हो तो तो त्यां करने आई हूँ आवी ने भरानों त मना जाओ छिंतो चैक guest के छीवा करनारनी जो हेजानों नहीं हो तो tussen शेवा करवा जाओ क्रां त्यारे पन कदातां प्रतिय कोईनंगमाना अंगारा वर्शावे त्यारे इन पन्सेवानों आपनों बाव तुट वय नामन सेवा प्रत्वक्चनष ओके नल्यी क्न जान नीचे तो पहला देवे बरोबर नी माया रची छे एक दम बदी गंद की गंद की बद्धी थेगी छे कपड़ा पन गंडा थेगया छे औने मुनी करता उल्टी करता बैठा चे तरह तो नंदी शेन मुनी पहुंची जाए छे ओहुँ इने एक दम हम द्रदय मां कहीं थे वक्ते इमने समाधी आप पी जो ये इमने शेवा करवी जो ये मारू कारे हो तो अने हुँ आशो करीब है ठो तरह तक या बैसे छे इमने पीठ उपरा मात फिर वे चे उल्टी थे रहे छे पहला मुनी ने जराग ठीक थेओ जो ये जोए छे नंदी शेन मुनी का सोटीच क करिवाे कर्वा ये आता था प्रेत फे किली कैया मरी यू तो यह तहयार मोटू के चाहिद मटू हूँ हूं सेऊा करूऊ भदानी चे लाति मज़े वानने का मरीू खे वक्ते हमच के बानू महां ह। मैं मंता था शेमादल मर्लण तो तमें मरो त्यार वो जऊँछू। एक तो तमारा उल्टी वाला अने जाडा वाला गंदा विवाग ने अंदर आवी ने आमें बैसिये। तमारी सेवा करिये ने उपर थी तमने कदर नथी। कोई वाद ने। मुनिराज मने खबर ने। आपने अत्ली बदी तकलीप छे। मारे आपनी सेवा करवी जोई यहूं ना करी शक्यों। मारो अपराथ समा करो। नम्रताथ यहनी क्षमा मागेच। अने आप जराबेशो उँँ अमनाज नजीक ना कोई गरमाची पानी लई आओ। जेची आपनू सधिर सुद्ध थेजाए। आपना कपडापन सुद्ध थेजाओं। यहां कपडा लईने अमनाज आओू छू। नन्दी शेनमोनी पाचा दोर सा उपड़ा एक पात्र नी अंदर पानी लई आओ। दीजी एक पतानी कपडानी जोड़ती एक कपडा लई आओ। आम आमनी ने तरता पोते शुद्धी करेचे। यहां चालो आपनी बरोबर वयावच्च थे आपनी जल्दी सारू अदर तरता नन्दी शेनमोनी पताना खभा ऊपर उपड़ेचे। अने खभा उपर उपर उप्पर उपर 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 उण्दी और आफना रावचो अ कितली बढ़ी असाता नो उड़े चे आ मुनि राजने इमने कितली तकलीप ठती अशे जल्दी पहुचू ने जल्दी इमने सारू थे जाएऊ कहीं करू आगे बिमार मुनि इने जल्दी साता होडे तो सारू पेलो देव कसोटी करवा मां बाकी नथी राखतो गंदो करियो सरीर छता है नहीं कोई असर नथी वड़ी आगर जरात चाल्या उपासरे पहुंचवा मांटे जल्दी पग उपाले छे जल्दी पग उपाले आजका लागे छे तरफ पेला खबे बैठेला मुनी है माथा मां मार्यों है पण फिद्धोचाल ने एक तोहीं मारू असर चे सरीर ने उचों नीचों सूता है चे आई आजका कितला लागे चे कहीं भान चे तने शेवा करवा गया हो जीने ते वक्ते पण सामेती आवा जारे अंगमान अंगारा वर्षे क्यारे मनमा सूता है नंदी शेयन मुनी ने कोई असर न थी उचों समझू चों आपने तकलिप पड़े चे पर जल्दी आपने सारू सा इतला माटे जा जडब थी चाले रहे हो चो छता हुँ ध्यान राकिस आपने आजका ओछा आवे रिते हुँ चाली समना जराई जा नंदी शेयन मुनी ना मनना भाव माँ पन कोई फरक न थी पर तो कान के मुख्य त्रान गुणों यमने सिद्ध करे ला आता सेवा माटे ना त्रान गुणों चे समर पड़नों भाव बिजाने माते मारे गसई छुटवानू छे बसा एक कजवार बिजा घमेते करे मारे बिजो विचारनी करवानों मारे बिजा आत्माने समाधी पहुचाड़ वीची समर पड़नों भाव अने जेनी सिवा करिएची आपनी सेवानी कोई कदर नची करता अने उपरती आपनी प्रतय अनुचित वर्थन करेचे तो तेवक्ते सई नूतानों संसकार प्रतिकुically ताने पन सवन करवानी थैयारी अने रवेली उदारता मानता अने विशारता असे आ मामुनी इमना मनमा अभी व्याकूरता वे स्वाबावी चे सरीर मा जारे स्वस्ततानों है सरीर मा जारे तकलीपों है तेरे कोई नूपन मन व्याकूर बनी जाए ने असांत बनी जाए बाकि आके मामुनी गुसो करेवा छे नहीं परंतु यहां आसाता यहां यहां व्याकूरता उभी करी रहे छे यहां जल्दी साता वड़ी जाए जल्दी संता भाव मा आवी जाए बस मारे तो एक लुच काम छे अनि जहां चेक उपास रहे पहुंचे ने पाच्छू इमनू सरीर इमना कपड़ा बद्धू साप करवा मंड़ा अनि ते वक्ते पिलो देव जोई रहे छे अनि इमना वोड़ानी उपर नी स्वस्तता प्रसंदता एकास्तनू अतू गोच्री वापरवा माते बैठा छे वो तानू मूर रूप प्रगट करे छे अनि मूर रूप प्रगट करी ने वन्दन करे छे नंदी शेन मुनी ने के मुनी राज मारो अप्राग शमा करो देव लोक मां अपनी प्रसंसा थै पर आपनी प्रसंसा साभी न शक्यों स्वान न करी शक्यों अनि आपनी कशोटी कर पॉन जेवी प्रसन साथ ही चेना करता पन सवायू दर्शन आजे मने आपना आ जत्तित्वनी अंदर थयू छे खरेकन आपे अध्भूत आवयावच्च नो गुण सिद्ध करियो छे आखिर्वाद आपो अमार आमापन आवा गुणो प्रगत थाए अनि ये नंदेशन मुनिये अप्रतिपाति अवावयावच्च गुण थी अजरत कर्मों नी निल्जरा करीने पुतानू आत्मकल्यान नो मार्ग पकड़ी ली जो परगुण दर्षन थाए अनि जारे आपने गुरु जनो नी शेवा करिये वृद्धृ पुरूसों नी शेवा करिये तपस्वियों नी शेवा करिये त्यारे आपणा उपकारियो ए गुरुजनों एपण कई वित्रागी तो नथी वित्राग ने कोई असर नो है छदमस्त ने असर थायाज अनि जारे तमें विने करो चो बहुमान करो चो एमनी भक्ती करो चो तो एपणे जी वित्रागी नती छदमस्त चे तमारी भक्ती एमना चित्तनी प्रसंद बनाव्याविना रेशे नी अनि गुरु जारे प्रसंद थाये चे गुरुनी जारे कृपा प्राप्त थाये चे त्यारे कृपा वंत बने दा गुरु पचिसू करे ये तमने साची सास्त्रों नी चावी आपी दे सास्त्रों मा तो सब्दों पड़ेला छे पड़ेना रहस्यो औने एना द्वारा आत्मभाव मा जवानी जे चावियो छे ये तो अनुभवी एवा गुरु जनो पासेज होए छे अने वईया वच्चना गुर्थी प्रसन्न थेला एवा गुरु जनो एवा पड़ाए उपकारी जनो एक रुपावन्त थेईने ते वक्ते आपणने आत्मभाव मा जवानी साची साधना बता रेचे एले वईया वच्चना थी चोथो तप आवेचे स्वाध्याए अध्यंतर तपमानों चोथो प्रकारचे स्वाध्याए स्वाणो अध्याए स्वाएकले आत्मा अनि एनो अध्याए एनो चिंतन एनी अनुभूती ए आत्मस्वरूपनी अनुभूती ए अनुभूती केवी रिते प्रात्त थाए गुरूनी खुपावीना कोई दियोस आत्मा नी अनुभुती प्राप्त थैं सकती नेजिए काणके गुरु जनोय साधनानू उन्दार प्राप्त करियो है चे साधना मारगना इसें सफर मुसाफर हो है चे अनी एमनी जिए अनुभवो पसी साधना ओ करिने जी कई प्राप्त करियों चे एकलो पुर्षान आपने करवो ना पड़े मात्र एमनी सेवा करिये एमनी कृपा प्राप्त करिये एमनी प्रसन्नता मले और ये नियनत करिने ये मेडवी होए ये आपने सेलाई थी आपी दे एक वार जनो दिवो प्रक्टी गयो छे तमारे पची दिवासनी लाववानी ने बधी जंजड करवानी जरूर न थी प्रक्टी गयला दिवानी पासे तमें तमारो दिवो लई जाओ अनि एना दीवानों पर्ष तमने थाई गाये तो तमारों बुज़ई कहलो दीवों प्रत्ती जाए साधना करीब करीने केट कितना अनुभा हो पछी एक गुरुजनों है ए महापुरुसों है पुतानों एक जे दीपक प्रत्तावे हो है छे अपना मापन प्रत्ती जाए ए मास्त्र हैमनी प्रुपाती शक्य बनी जाए अपने साची चावी बता ली दे के भई अमें तो बदा प्रयोगों करयाने आलडा अवडा हाथ दी ने छे वट्या अई शुदे पहुच्या अवे अको आमने नक्षो ख्याल चे तू तो सिदे सिदे आम कर एतले आम तने परिणाम मड़ी जाशे मात्र सास्त्रों वाचवा थी कोई दिवस कहीं ठतो नथी सास्त्रों रोश्यो अने एना द्वारा पामवानी शिद्धियो एतो गुरुगम द्वाराज प्राप्त थाये छे अने एतना माते आपने त्यां सास्त्र स्वाध्यायमा गुरुगमनू महत्वा आकवामा आवी छे कोई पर चाहे तो सास्त्रानों स्वाज्जा होए के चाहे तो साधना मार्गनू खेडा होए जेने गुरुगम नती मड़ियो अनुबवी गुरुओनू मार्गदर्शन नती मड़ियो एक खूब प्रहत्न करीने पन बहुँ अल्प परिणाम मेलव शे अनि जेने एवी कोई क पेची न कोई कहीं करें चे पर टेचताये मां सफरता ओनुब आधी मर्थ यहनू कारण शुह एनू कारणार आचे कि कोई यह चौपरियों माँति साधनाओ प्राप्त नती तेदी साधकों पासे थि最च साधना प्राप्त थायचे जे खडखे कर मुक्ष मार्गना आराधक जे दिद्धमार्गना मुसाफर हो जे साचा अर्थमा साधक आत्मा हो जे एमनों गुरुगम प्राप्त करे लिए तमने जे चावियों आप शे ए तमने साचो मार्ग बतार शे एंधर झाल अरश्यों कहला कर से ए तमें वर्शो सुधा उतला वया करो तमने नहीं मरे गुरु गम बहु महत्वनों छे जेने गनान प्राप्त करवों छे अनि इस्तुरुत गनान द्वारा जेने आत्म गनान सुधी पहुचों छे एने माटे आत्म गनानी येवा संतो साधना मारगना सफ़र साधको ए बहु महत्वनों अंग बनी जाये छे एनों सहारो लिजावि पधाये शेवा करो ते वितनाजी नती प्रसंद थसे औनी क्यारत प्रसंद नतेने कई तम ने वु आपी देशे कोई केवी घेट खरावी देशे केजे तमारा जिवन ने ज्याल बनावी देशे स्वाध्याय है श्वानों अध्याय, आत्मानू चिल्पन, पड़े आजेने आजे आपने करी सकियें छिये, ये नो करी सकिये, तो जेमाध ही आत्मा तरफ नू लक्षे केडवाये, जेना द्वारा आत्म भाव माँ जवानी शिद्धियों प्राप्त थाये, एवाजी आत्म ग्नानी संतोना ग्रंथों छे, जे सास्त्रों छे, जे सुत्रों छे, एनू अध्यन करूँ, एपन स्वाध्याये छे, अने एरिते स्वाध्याये माँ जारे आपनू मन, आपने जारे कोईक सास्त्रा लहिने बैशिये छे, सास्त्रानू स्रमर करिये छे, के सास्त्रानू वांचन करिये छे, ते वक्ते विशय ने कसाईनी वृत्तियों आपनी उफ्षांत बनी जाये चे अने कम से कम एतली पड़ो माते तो पवित्रतानों सपर्ष आपने पानी जता हो ये चे अनाधी कार्णों आपनों आए कूल संसकार चे कि जिया आपनु मन नवरू पड़े तरह तो कांतो कोई वैसाइक वृत्तियों और कांतो कोई कासाहिक भावो आ विशय ने कसाइनी वृत्तियों शतत आपने कर्म बंधन करावियो चेने पछारवाने प्रहत्नों करया चे एमां ती मुक्ततवा माते नो स्रेश्ट उपाय हो ह तो यह स्वाध्याय चे तत्व चिंतन जारे आपने करवा देशिये चे कोई एक सास्त्रनी गंभीर वातों ने आपने समझवानों प्रहत्न करिये चे ते पड़े आपनों चित पवित्रतानों स्पर्शपामे अविनारेतू नथि तम मार्क कर जो मारा गंता गंता आजी तो फोटा विचारो खराब विचारो पढ़िक तात्विक गरंथ लिदो और तत्व घ्नाने कर। में सवाध्याय करूं तए वक हैं से साफ्र ने दैंगत आब द्धी ओष्वाध्यारा अपने पाप बानता हैं। कोई वाइसाइक विचारों आवे चाहिए आगड़। कोई अनाधी काड़नों संस्कार सतावे चाहिए आगड़। उन्ना थी एक एक वाथों नु निदर्षन आपने करावी हुचे इने समझ वानुख अने मगजमध अथाव वानुख इने रदेअने परसाव वानुख वानुख अपने गंभीर प्रयत्म करे रहाची है। ते वकट में आपणी पड़ो एकले अत्यंत पवित्रता भरी पड़ो छे अनि ये कहीं उची कर्मनी निर्जरा थती है से रात दिवस असुब वृत्तियों मा अनि असुब संस्कार मा डुबेला आत्मा ने एक गंद की माथी बहार काडी ने पवित्रता ना उच्च शिखरो पर लई जहिए कि आरे शुब कर्मनी निर्जरा न थी तती है कर्मनी निर्जरा एक ले विजुश्च शूचे बहु मटी सिद्धी आपणी जो को यह तो आए चे मने गणी वगत गणा के का मारा साहिप तामें बद्धा व्याक्यान वां चो चो व्याक्यान सांपड़िये तरह एमज लागे के खरे कर आज बद्धो साचू चे ने करवा जे हूँ आज चे पन वरी पाचा लोगों जया बाहर जाए चे ला हता आएवान आवा था ही जाए चे एच गवर एच दंदो एच संसार एच कडाक उतो एच खटपटो और ये बद्धा मामें पड़ी चे है मारा साच पची एम थाए का साभरवानों पन सू और से आखाली टाइम बगारवानों नसी अकला निराशाज वादी मानसो नेगेटिव ठिंकिंग करनारी व्यक्तियों ये हम्मीं सा बद्धे ठेकाने नेगेटिव ज विचारों करया कर से लेक दू दिजू परिणाम तो च च्वक्कस एनी च्वक्कस एक रदे उपर असर होईँ छे सब क्वच्एस मारी ने अंदर जेकेहा विचारों चाले आजाएछे एक विचारों क्यारेकने थे थे जागरत मान मान आववशे त्यारे एक कोई गजबना चमतकारो और परिवरत्वनों जीरन मां लावी नेज थे यह निमनेपाकी खात्री चे परन तो गली बर्ने माते भरिष्चनिवाद जवाद दिये बैंकि तो जेकर ही आजार मानसों अगर आउता होए एक हजार मानसों यह नव थी दस्चनों एक कल्लाक नो समय आगर वितावे छे एक कल्लाक माते कोई यहीं बीडी नथी पीतू क कोई अगर विचार नथी करतू, कोई अगर चोडी नथी करतू, कोई जुथो नथी बोलतू, कोई इंसा नथी करता, तो एक हजार कलाक, आज दुनिया ने अंदर, पाप वगर ना वीते चे, आज उची शिद्धी जे, बद्धी बातों ने जवादे हमना बाजू उपर तामे, पर हमारा हजार डोड़ जार के बेहजार भाई बेनो, आज एक कलाक सुदी, पवित्र भावो मा रम्या करे, अने पवित्र भावो ना अंदोलनों जे आ दुनिया मा फैला है, एनि इसु कोई अफर नहीं हो आ विश्वनी उपर, अने अमारू जिवन जे बेह कलाक ने माते के कलाक ने माते, जे पाप वगर नो भीते चे, इसु उची सिद्धी चे, अना दी कार्थी आपलो आपमा चोई स कलाक पाप मा डुबेलो, रेवा मा केवायलो, एक एक कलाक सुधी बिलकुल निस्पाप पडानी सिद्धियों प्राप्त करे लेचे, आज मुट्टा मा मुट्टी सफरता चे अमारी, जे पशी थवानी होयते थाए, स्वाध्याहिनी आ एक ताता चे, कि आपन ने पवित्र अगता हो ते वक्ते टुटी जाये चे, अनि एवू शास्त्रनी प्राप्ती क्या थी थाए आपनने, आवा शास्त्रों ना रहष्यों कोण पमाले आपनने, जे वा गनानी पुरूस होयते, और गनानी पुरूस होने सू पड़ी छे कि यह तमने पमाले, पहिमनी जारे तमे सेवा करोचे, भक्ती करोचे, वहियावच्च करोचे त्यारे आकरशित ते जाये चे, और यहास्त हसे है कि यह तहाट जीवा आपनने सहज रिते ब्राप्त थाएचे प्राहिस्चित्ता आवे तो यह माती विनवनभ बने और शुब करें डिशा का जैननी आत्मा सहुआ जैने सही उक्राव्या से, परिनाम करें हैlo अपना चित्त माजे आर्थध्यान दनमेच। जे दरध्यान धनमेच। पनि आनू प्रेक्षा स्वाध्यायना ये पांच प्रकार बताड़ेला चे आपने केंक वाँचिये ए स्वाध्यायनों पहलो प्रकार चे वाध्या वाध्या केंक नो समझायू अनि कोई जानकार ने जहिए आपने केंक पुछिये तो ये स्वाध्यायनों भी जो प्रकार चे ये वामवारी हाथ करिये एणू नू पर नू पर नू पर न करिया अंपर चेक्टण करिक्षा नवाजने विकार्ड सीरह कर अनू पर जिए सांप्रियों चेके खुलास अमड़े अनी, हवे आ पनू स्वतंथ्र चिंतन नू पर आपड़े करिये अनि जारे चिंतन करिये चे तेरे माधी कोईक मोती मरे चे सास्त्रों मा तो थोड़ाक सब्दो जोए चे अहीं आगर तो च्वा अभ्यंतर प्रकारना तपोज बता लिदे कि बैस्टित्प विनेय वहिया वच्छ स्वाध्याय जानने कायोद सर्गा च्वा अध्यां तरत्य ज़ुआ वियाफ आप अटलू जो है पड़िव प्रहेश्चित्प अटले शूँ एना द्वारा कया आत्मा न दोस्त नों विनासता हो जोई ये विखास्त वो जो ये बदू सास्त्रमा लखे लो नो है एक चिंतन करिये तो समझाए एक अनुप्रेक्षाने पणा पड़े तेया स्वाध्याय की दो छे चिंतन करूँ सास्त्रमू और एक चिंतन करिया पचे कही कमडे त्यारे एने मात्र पोता नो जो नहीं राखू एने ब धर्मकथा निजाने पड़ा धर्मनी कथा करवी व्याख्यान एक धर्मकथा नामनो स्वाध्यायनों पांत्यमों प्रकार चे आप प्रकारे स्वाध्याये नामनों अभ्यंतरत पाराधी सकाये चे अनि ए रिते जारे आपने अनुप्रेक्षान करता होई है धर्मकथा करता चल्लो छट्टो तप चे कायोत सर्ग ज्यारे आपनों चित्त और थने काम थी परांग्मुख थाए छे अनि चैतन्य ने केंद्रिक करी ने ज्यारे लीन बने छे त्यारे एह आत्म सुरूप माँ आवे लीनता एह लीनतानू परिणाम छे धर्मध्यान एह धर्मध्यान छेव तन्मय बनी जईए छे त्यारे आपनने आपनों देभाव भुलेई जाये छे अनि द्यहाद ध्यास ठुटी जवो देभान भुलेई जवो एनू जनाम छे कायोत सर्ग एध्यान विना सक्य न थी स्रेष्ट साधना छे आत्मामा स्थीर तवानियाने देभाव ने बुली ज देभाव ने भुली जईए तो कर्मबंध तो अटके कर्मबंध न थाये तो जन्मन न लेवो पड़े जन्मन लेवो पड़े तो देहनू बंधन अज न आवे तो देना काय ने उभी सती अनेत जातनी विशं प्रवृत्पियों ने ना काय ने उबाततधा पाप बंधनों बद्धू करीने चेवाटे तो दे थी मुक्त थवानूच। दे भाव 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 थी मुक्त एन्Ыु नाम चे कायोद सर्ग किवी रिट्या है एमनेयम ठी जाए? नहीं त्राप्त करवा माटे बुर ध्यान ज्यान सुधी चाल आ करतू है त्या सुधी कायोद सर्ग ना आवे इतना माते ध्यान जरूरी छे पर ध्यान लादे के भी दिते सुब वस्तो अनि अंदर स्थेरता के भी दिते आवे ए जो सास्त्रनू अलंबन नो है तो स्वाध्याई विना ध्यान थाई शक्तू ने थी पर सम्यक्ष सास्त्रनी प्रात्ती क्या थी थाई अने ये सास्त्र ना रोश्यों क्या थी मड़े तो गुरो जनों पासे थी मड़े अने गुरो जनों वयावच्च द्वारा प्रसन नताये चे मांके वयावच्च होए तोज स्वाध्याया आवे अने वयावच्च विने विना थई शक्ती न थी अने विना प्रायश्च चित् आपने माम दिखाता है तो आपडा करता हो आपनों आत्मा कर्मनी निर्जा करें मुक्त अवस्ताने प्राप्त करी सके छे विने विजे जी माराजे आ बार प्रकारनों तप आपने बतालेों छे एक एक तप उपर दिल्सो सुधी विवेचन थाई शके वो छे गनाब दा द्रस्तान तो आपी शकाएम छे पन आपने तो चमासामा सोल भावना पूरी करवी छे नौ मीमा अटकी नती जवू अनसान उनादरी, वृत्ती शंक्षेप, रसत्याग, सलीनता अने कायक लेश आच्छा आप बाहियत अप छे प्रहेश्चित, विने, वयावच, स्वाध्या, ध्यान अने कायक सर्ग आच्छा अभ्यंतर तप छे बाहियत अप द्वारा भुमिकानू सर्जन करवानू छे, अभ्यंतर तपनी अंदर प्रवेश करीने कर्मनी नरिजना करवानी छे अम बाहियत अपने अभ्यंतर तप बंदेनों समन्वे जो आपना जिवनमा थे जाए तो आपनी साधना एक परिपुरन साधना द्वारा जन्मजन्मान तरना संचित कर्मों नोपन आपनों निकाल से जाए जियन वादरा नां घटा तोब छवाएला होए, तो जो जो जोर-दार पवन फूका ए, तो यह वादरा विख्राई जता होए, चे इन जन्मोजनम्ती आत्मानी उपर कर्मना वादला घराया यह छे इमाजो आँ तोपनो बार प्रकारनों पौन फूका तो आपड़े करी देए तो आँ कर्मना वादला ने विखरेता वार न लागे आँ बार प्रकारना तोपनी आराधना करेए आपने वदोने वदो कर्मनी निर्जना करिये अनियन आद्वारा आपने आपने यू जयाच्छान अहीं आधर पुर्णे थाये छे सर्वमंगलमांगल्यं सर्वताल्यांतारनम प्रदानम सर्वतार्मानम जैनम्जे किसासनम झाल झाल